पशिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में फर्जी टीका करण कैम के दोरा नकली वैक्सिन लेने वाली टीमसे सांसद मीमी चकरवर्ती बिमार हो गई हैं फर्जी वैक्सिनेशन का शिकार हुई TMC सांसद मीमी चकरवर्थी की तबियत शनीवार को बिगड़ गई जिसके बाद उनके घर पर डॉक्टर को बुलाया गया आपको बता दे कि शहर के कजबा इलाके में एक फर्जी वैक्सिनेशन कैम्प की दोरा नभीनेत्री और सांसद मीमी चकरवर्थी को नगली वैक्सिन लगा दी गई थी हलाकि इस मामले में अब S.I.T. का गठन हो गया है दरसल मीमी चकरवर्थी शनीवार को कथिटी का करन इस थल पर वैक्सिन लेने के चार दिन बाद बीमार पड़ गई है खबरों के अनुसार उनके एक डॉक्टर को आज सुभा उनके आवास पर बुलाया गया था बताया जा रहा है कि मीमी को पेट में तेज दर्द की शिकायत है और अतिरिक पसी ना आ रहा है हलाकि उन्हें अस्पताल में भरती कराने की सला दी गई है मगर मीमी ने कथित तौर पर मना कर दिया उन्होंने घर पर ही रह कर उपचार करने का विकल्प चुना आपको बता दे बीते दिनों प्रिन्मल कॉंग्रिस के सांसद मीमी चकरवर्थी ने कोलकाता में चल रहे एक फर्जी वैक्सिनेशन ड्राइब का भांडा खोड किया और दावा किया कि वह खुद भी इस फर्जी वैक्सिनेशन ड्राइब का शिकार हो गई है और उन्हें नकली वैक्सिन लगा दी गई इस दोरान टीमसी सांसद ने कहा थी कि मुझे एक यूवक निसंपर किया था और उसने कहा था कि वह एई आई एस अफसर है उसने मुझे कहा कि वह ट्रांसजेंडर और देव्यांग लोगों के लिए खास वैक्सिन नेशन ड्राइब चला रहा है उसने मुझे इस ड्राइब में उपस्तित होने का अग्रह किया था अपनी सोशल मीडिया हैंडल में इसकी सूशना देने वाली मिमी चकरवर्ती ने बताया कि वैक्षिनिशन कैम्प में उपयोग की जा रही वैक्सिन के शीशियों को परिक्षन के लिए प्रयोग शाला में भेज दिया गया है और अगले चार पास दिनों में परिणाम आने की उमीद है टीमसे सांसद मीमी चकरवर्ती के मताबिक उन्होंने कहा है कि मैंने लोगों को वैक्सिन लेने के लिए प्रोथसाहिद करने के इरादे से उस कैम्प में जाकर को भी शिल्ड का वैक्सिन लिया लेकिन मुझे कभी भी को वैक्सिन की तरफ से कोई संबंधित मैसेज नहीं आया मैंने कोलकाता पोलिस से शिकायद की और फिर बाद में आरोपी पकड़ा गया हाला कि यह भी बताया जा रहा है कि देवान जन देव खुद को कोलकाता नगर निगम का जॉइंट कमिशनर बताता था पुलीसिया चानविन में पता चला है कि यह एक शक्स फर्जी सील मोहर और कागजात के आधार पर लोगों को धोखा दे रहा था फिलहाल सांसर मीमी चकरवरती इस वक्ते बीमार है और चिक इतसा चल रही है